हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं एक होम रेमेडी और जिसके हमें दो बेनिफिट मिलने वाले हैं। मतलब हमारी स्किन के लिए भी ये बहुत बढ़िया रहेगा और हमारे हेयर्स के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा। अभी ये होम रेमेडी हम किससे बनाने वाले हैं ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा। जी हाँ, हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं गाजर। गाजर में ढेरों एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो डैमेज त्वचा को रिपेयर करने का काम करते हैं और हमारे स्किन को सॉफ्ट स्मूथ ऐसा बनाते हैं। गाजर में विटामिन ए होता है और हमारे त्वचा को विटामिन ए हाइड्रेटेड रखता है और ये एंटी एजिंग भी होता है। चेहरे पर लगाने से इससे क्या होगा कि कोलेजन बूस्ट होगा और हमारी जो स्किन है ना वो एकदम यंग नज़र आएगी। इसमें लैक्टिक एसिड होते हैं जो त्वचा को गोरा करने का काम करते हैं। अगर स्किन आपकी एकदम डल हो गई है, कालापन आया हुआ है, तो इससे पूरा दूर हो जाएगा। अभी हम क्या, हमें क्या करना है कि एक मीडियम साइज़ का हमने गाजर लिया है, उसे पील किया है। अभी हम उसका एक कद्दूकस कर लेंगे। अगर आपको ऐसा नहीं करना है तो गाजर के टुकड़े टुकड़े करके आप ब्लेंडर में भी ये लगा सकते हैं। तो एक गाजर का इतना आपका कद्दूकस हो गया है, तो अभी हम ये पूरा एक जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। पूरा आपको एक गाजर लगने वाला है, मीडियम साइज़ का, थोड़ा बड़ा भी रहा तो चलेगा। और उसके बाद हम डालने वाले हैं डेढ़ से दो इंच का दालचीनी का टुकड़ा। दालचीनी क्यों? दालचीनी से क्या होता, स्किन हमारी मॉइस्चराइज होती है और इसमें त्वचा को गोरे करने वा, वाले गुण होते हैं। इसमें विटामिन ई होता है, विटामिन सी होता है, जो कि हमारे स्किन के लिए, हेयर्स के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। उसके बाद हम डालने वाले हैं चार से पाँच लौंग। अगर आपकी स्किन पे मुहासे है, <clears throat> पिंपल्स के दाग धब्बे हैं, अगर Pigmentation है, वो भी ये भगाने का काम करता है। अभी हम इसमें डालेंगे एक बड़ा बाउल भर के नारियल तेल। नारियल तेल हमारे स्किन के लिए, हमारे हेयर्स के लिए बहुत ही बढ़िया होता है। सिंगल नारियल तेल में इतने सारे गुण हैं कि ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा अगर मैं आपको बताते बैठी तो। अब अभी जो ऑयल है, नारियल का तेल थोड़ा कम पड़ गया था, मैंने पूरा बाउल भर के नहीं लिया था, इसलिए ऊपर से मैंने और लिया है। अभी इसमें हम डालेंगे एक चम्मच एरंडी का तेल, जिसे कैस्टर ऑयल कहते हैं। ये एंटी एजिंग होता है और ये सभी स्किन को सूट होता है। और अभी इसमें जाएंगे दो विटामिन ई के कैप्सूल। विटामिन ई बहुत ही बढ़िया होता है हमारे स्किन के लिए, हमारे हेयर्स के लिए। अभी ये सारे इंग्रेडिएंट को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये जो जार है ना, इसका हम लीड बंद कर देंगे, इसको ढक के रखेंगे। 24 आवर्स तक आपको ऐसे ही रखना है। इसे धूप में रखने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही हम साइड में रख देंगे। तो देखिए 24 आवर्स हो चुके हैं, 24 घंटे बाद देखिए इस प्रकार से ये दिख रहा है। जो गुडनेस है ना, ये सारे चीज़ें हमने इसमें यूज़ की थी। विटामिन ई है, लौंग है, दालचीनी है, गाजर है, सभी जो गुडनेस है इसका ये पूरा ऑयल में आ गया होगा और अभी हम क्या करेंगे, इसे ऐसा यूज़ नहीं करेंगे, हम इसको छान लेंगे। एक छन्नी ली है मैंने जो घर में होती है हर घर में, उससे हम ये सारा अच्छे से छान लेंगे और इसे एक कांच की बोतल में भर के रख देंगे। आप इसे महीना भर यूज़ कर सकते हैं, आप इसे दो हफ्ते तक यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर महीना भर आपको यूज़ करना है तो इसे आप फ्रिज में स्टोर करके रखें या फिर दो हफ्ते के लिए रखेंगे तो आप विदाउट फ्रिज भी इसे रख सकते हैं। बहुत ही आपको ये बेनिफिशियल है, बहुत ज़्यादा स्किन के और हेयर्स के इसमें फ़ायदे हैं और बहुत बढ़िया होता है ये हमारे स्किन के लिए। आप इसे नाइट केयर रूटीन में भी शामिल कर सकते हैं या फिर डे केयर रूटीन में भी शामिल कर सकते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे बहुत ही बढ़िया ऐसा ऑयल ये बन के रेडी हो गया है। मस्त ऑरेंज कलर आया है ऑयल को, क्योंकि हमारा गाजर ऑरेंज कलर का था। इतना सुंदर इसका स्मेल आ रहा था, बहुत ही बढ़िया इसका जो खुशबू है, इसका जो अरोमा है बहुत ही बढ़िया आ रहा था। और मैंने इसके इसे एक छोटे से बोतल में अभी ट्रांसफ़र कर लिया है ताकि मुझे यूज़ करने के लिए बढ़िया हो जाए। अभी हम इसे अप्लाई कैसे करेंगे वो मेन बात है। तो इसे अप्लाई करने से पहले फेस वॉश कर लें और इसे हाथों में लेके हमें पाँच से छः मिनट तक हल्के हल्के हाथों से मसाज कर लेनी है। अगर आप इसे डे केयर रूटीन में शामिल करना चाहते हैं तो आप जब नींद से उठते हैं तो आप फेस वॉश करते होंगे और फेस वॉश करने के बाद अगर आप मॉइस्चराइज़र या कोई भी कुछ भी अगर इस्तेमाल करते हैं तो उसकी जगह आप ये ऑयल यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ बस वैसे ही आपको इसे हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है। अगर आपके आँखों के नीचे अगर काला है तो उस पर भी ये कारागर है। आईब्रोज़ अगर पतली है तो उसमें भी आप थोड़ा-थोड़ा हल्के हाथों से आईब्रो पे भी मसाज करिए, उससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। उसके बाद जहाँ-जहाँ काला है वहाँ पे अच्छे से आप मसाज कर सकते हैं। पिंपल्स से पिंपल्स भी दूर भगाने का काम करता है और ये बहुत ही ज़्यादा स्किन के लिए और मैंने आपको बोला था हेयर्स के लिए भी बेनिफिशियल है। आप इसे हेयर्स पे भी हल्के-हल्के हाथों से पाँच मिनट के लिए मसाज कर सकते हैं। हेयर्स के लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। देखिए पाँच मिनट तक मैंने अच्छे से मसाज कर ली है और बीस मिनट के बाद आप फेस वॉश कर सकते हैं। अगर नाइट केयर रूटीन में आप शामिल करते हैं तो रात भर रख सकते हैं, लेकिन अगर स्किन सेंसिटिव है तो आप इसे वॉश कर सकते हैं।